नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूं कि आप बहुत ही बढ़िया से होंगे। दोस्तों, बहुत सारे लोगों का ब्लड प्रेशर थोड़ा सा बढ़ा रहता है। उनका ब्लड प्रेशर सिस्टोलिक लगभग एक सौ तीस से लेकर एक सौ साठ तक रहता है ऊपर वाला, और नीचे वाला मतलब डायस्टोलिक लगभग पचासी से लेकर पचानवे और सौ तक रहता है। अगर आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा सा बढ़ा हुआ है, माइल्ड high Blood pressure की आपको समस्या है, साथ में थोड़ा हेडेक है और एंजाइटी मतलब चिड़चिड़ापन है, तो ये वीडियो आप आखिरी तक ज़रूर देखिएगा। मैं बहुत ही इम्पॉर्टेंट और इफ़ेक्टिव मेडिसिन आपको बताऊंगा, यूज़ करेंगे आपको बहुत आराम लगेगा, और साथ ही साथ कुछ टिप्स भी बताऊंगा कैसे आप बिना किसी दवा के भी आपकी ये जो प्रॉब्लम है वो ठीक कर सकते हैं। मैं डॉक्टर विक्रम, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सबसे ये गुजारिश है, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। मैं ऐसे ही वीडियोस लाता रहता हूँ नॉलेजेबल, और साथ ही साथ अगर आपने सब्सक्राइब करके रखा हुआ है और बेल आइकन भी दबाया हुआ है तो आप मुझे कभी भी कभी भी ईमेल कर सकते हैं मेरे ईमेल आईडी पे। जो भी आपकी समस्या है वो पूछ सकते हैं, मैं आपको आंसर देने की पूरी कोशिश करूंगा। और हाँ, ये बिल्कुल फ्री है अगर आपने सब्सक्राइब करके रखा हुआ, बस आपको एक स्क्रीनशॉट लेके ज़रूर डालना है जिससे मैं आपको फ्री में जानकारी प्रोवाइड कर सकूं। तो चलिए अब टॉपिक के तरफ चलते हैं। दोस्तों, high Blood pressure किसे बोलते हैं? आप सभी को पता है कि अगर आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल से थोड़ा ज़्यादा है, नॉर्मल ब्लड प्रेशर बहुत बड़ी रेंज है नॉर्मल ब्लड प्रेशर की, तो अगर आपका सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर लगभग एक सौ दस से लेकर एक सौ तीस तक रहता है और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर लगभग सत्तर से लेकर मान लीजिए कि नब्बे तक रहता है, तो आपका ब्लड प्रेशर नॉर्मल है। हालांकि ये डिपेंड करता है, आप दौड़ रहे हैं तो थोड़ा सा बढ़ गया तो ऐसा मतलब नहीं है कि आपको तुरंत उस समय high Blood pressure की प्रॉब्लम हुई, तो ये काफ़ी रेंज जो है वो वेराई करती है। लेकिन अगर आपका कांस्टेंट ब्लड प्रेशर हमेशा आप जब आराम कर रहे हैं उसके बाद भी जब आप ब्लड प्रेशर नाप रहे हैं और आपका सिस्टोलिक मतलब ऊपर वाला ब्लड प्रेशर आपका एक सौ चालीस से ऊपर रहता है और डायस्टोलिक नब्बे से ऊपर रहता है, तो इसका मतलब ये है कि आपको high Blood pressure है। और अगर आपका सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर एक सौ चालीस, एक सौ पचास, एक सौ साठ और डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर नब्बे से सौ तक जाता है तो ये माइल्ड high Blood pressure है।
लेकिन अगर इससे ज़्यादा जाता है तो सीवियर high Blood pressure है। मॉडरेट और उसके बाद सीवियर आता है। काफ़ी बार मैंने आपको समझाने की कोशिश की है, काफ़ी सारे videos blood pressure, high blood pressure पे बनाए हैं, तो आपको सब कुछ तो वैसे भी पता होगा। तो आज हम माइल्ड high Blood pressure के बारे में बात करेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, खासकर मेरी एज के लोगों के बीच, जिनकी उम्र पैंतीस साल से लेकर चालीस, पैंतालीस या पचास तक रहती है, उनको माइल्ड high Blood pressure की प्रॉब्लम होती है। जब वो डॉक्टर को दिखाते हैं, हेडेक वगैरह की समस्या होती है, वो चेक कराते हैं तो थोड़ा सा ब्लड प्रेशर बढ़ा रहता है और डॉक्टर दवा दे देते हैं, और फिर एक बार दवा चालू हो गई तो बंद नहीं होती। ऐसे में काफ़ी लोग अवॉइड करते हैं कि बिना दवा के आ, काम चल जाए, लेकिन कभी-कभी ब्लड प्रेशर एकदम से बढ़ सकता है, जिससे प्रॉब्लम बढ़ सकती है। तो आपको अवॉइड नहीं करना है, आपकी प्रॉब्लम को आपको सॉल्व करना है। जो माइल्ड high Blood pressure की समस्या है उसे आपको हमेशा के लिए ठीक करना है। तो ये होता क्यों है, कॉजेज़ क्या हैं? देखिए, दो तरह के कॉजेज़ होते हैं, एक प्राइमरी और एक सेकेंडरी। तो प्राइमरी कॉज जो है वो सबसे पहले लाइफ स्टाइल। तो सबसे पहले मैं प्रिकॉशन भी बताते चलता हूँ, कॉज भी बताते चलता हूँ, आपको आसानी से समझ में आएगा। तो लाइफ स्टाइल हम सबकी जानते हैं कैसी हो गई है। रात में खूब जगना, एक दो बजे तक सोना, उसके बाद दिन भर खाना, जंक फूड, तेल मसाला, नॉनवेज, अल्कोहल, ड्रिंक और साथ ही साथ टबैको भी। ये समस्या बहुत लोगों को है और ऐसी लाइफस्टाइल लगभग सिक्सटी सेवेंटी परसेंट लोग जीते हैं। ज़्यादा, मैं तो कम बोल रहा हूँ, ज़्यादा लोग जीते हैं और इसी लाइफस्टाइल के कारण जो है आपको ये समस्या होती है, high Blood pressure की समस्या होती है, या नमक ज़्यादा खाना। तो आपको करना क्या है, आप सही समय पे सोइए, दस ग्यारह बजे सोइए, छः से सात घंटे की नींद लीजिए, कम से कम आठ घंटा हो तो बहुत बेटर है। नींद लीजिए। उसके बाद खाने में हल्का भोजन करिए, बहुत ज़्यादा तेल मसाला मत खाइए। अपना लिपिड प्रोफाइल टेस्ट कराइए, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड अगर बढ़ा हो तो, कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हो तो नॉनवेज खाना या नॉन वेजिटेरियन ऑयल, ये सब चीज़ें बंद कर दीजिए। और अगर आपका ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हो तो तेल कम कर दीजिए, धीरे धीरे बिल्कुल बंद कर दीजिए, जिससे आपका ट्राइग्लिसराइड नॉर्मल हो जाए। अगर नहीं नॉर्मल हो रहा है तो उसकी मेडिसिन यूज़ करिए। और और आप थोड़ा सा फिज़िकल एक्सरसाइज या फिज़िकल वर्कआउट ज़रूर करिए, जैसे कि टहल सकते हैं, योगा कर सकते हैं। एक चीज़ मैं बताना भूल रहा हूँ इम्पोर्टेंट, कि नमक कम खाएं। नमक ज़्यादा खाने से भी ब्लड प्रेशर बढ़ता है, तो नमक का सेवन बिल्कुल कम करें, बहुत कम नमक खाएं, जिससे आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहे। तो ये जब चीज़ें करेंगे तो आपको दवा लेने की ज़रूरत नहीं होगी। लेकिन काफ़ी सारे लोग ये सब चीज़ें कुछ दिन के लिए करते हैं, फिर भूल जाते हैं, फिर बीच में करते हैं, याद आ जाती है तो फिर भूल जाते हैं, ऐसा चलता रहता है। और जिसके कारण उनका ब्लड प्रेशर कभी ठीक रहता है, कभी बढ़ा रहता है, कभी ठीक रहता है, कभी बढ़ा रहता है, और ऐसा चलता रहता है। तो ऐसे में अगर आप इस कैटेगरी में आते हैं, तो आपको मेडिसिन की ज़रूरत है। हालांकि मैं कॉजेज़ के बारे में बात कर रहा था तो कॉज पहले कंप्लीट कर देता हूँ। दूसरा कॉज है जेनेटिक। अगर आपके मम्मी पापा को high Blood pressure की प्रॉब्लम है तो कभी ना कभी आपको भी high Blood pressure की प्रॉब्लम होगी। इसके साथ साथ कुछ फैक्टर्स हैं सेकेंडरी ब्लड प्रेशर जिनको बोलते हैं, जैसे किडनी डिसीज़ हो गई, आपको heart disease हो गई, आ, कुछ और बड़ी बीमारी हो गई जिसके कारण आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ है, तो उन कारणों से भी आपका ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है। अब ये थे high Blood pressure के कॉजेज़। अब चलते हैं माइल्ड high Blood pressure की अगर आपको समस्या है तो मेडिसिन आपको कौन सी यूज़ करनी है। तो आज मैं आपको एक पेटेंट homeopathic medicine बता रहा हूँ। इसके अंदर लगभग सभी तरह की homeopathic medicine जो कि ब्लड प्रेशर संबंधित है वो डली हुई है और माइल्ड high Blood pressure में बहुत अच्छी ये काम करती है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये हर जगह मिल जाएगी आपको, इंडिया में हर जगह ये दवा मिल जाएगी, हर होम्योपैथिक शॉप में लगभग ये दवा मिलती है। S B L drop four number four, ये high Blood pressure के लिए ये ड्रॉप आती है, बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है माइल्ड high Blood pressure के लिए। गौर से सुनिएगा, माइल्ड high Blood pressure के लिए, सीवियर या हाई high Blood pressure के लिए ये दवा काम करती है लेकिन उतना अच्छा काम नहीं करती। उसमें फिर आप मेरा Swan high blood pressure combination भी ऐड कर दें तो ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। अब इसके अंदर कौन कौन सी मेडिसिन है ये मैं बताऊंगा, उसके बाद हमेशा की तरह कैसे इसे यूज़ करना है ये बताऊंगा, इसकी प्राइस कितनी है, कहाँ पर ये अवेलेबल मिलेगी आपको वैसे पता ही है। तो चलिए इसके अंदर कौन कौन सी मेडिसिन है वो जानते हैं। तो स्वाभाविक बात है, अगर ब्लड प्रेशर की दवा है तो रॉवल्फिया सर्पेंटाइना मदर टिंचर ये ज़रूर हर मेडिसिन, हर पेटेंट homeopathic medicine में मिली रहती है। सबसे इफ़ेक्टिव मेडिसिन है होम्योपैथी की high Blood pressure को कंट्रोल करने के लिए रॉवल्फिया सर्पेंटाइना। इससे ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है, चिड़चिड़ापन कम होता है और थोड़ा सा पल्स रेट भी अगर बहुत ज़्यादा बढ़ी हुई है, ट्रैकीकार्डिया की प्रॉब्लम है तो वो भी कंट्रोल होती है। तो ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए सबसे इफेक्टिव मेडिसिन रॉवल्फिया सर्पेंटाइना इसमें डली हुई है दस परसेंट लगभग। उसके बाद विस्कम एल्बम है, विस्कम एल्बम भी माइल्ड high Blood pressure को कंट्रोल करती है। एक्चुअली में अगर लो भी है तब भी ये ठीक करती है और हाई भी है तब भी ये ठीक करती है। तो कंट्रोल करने के लिए बहुत ही बढ़िया इफेक्टिव मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन है कैक्टस। कैक्टस हार्ट की बहुत अच्छी दवा है। अगर आपको हमेशा हार्ट में भारीपन लगता है तो ये दवा बहुत अच्छी है। उसके साथ अगर आप चलते हैं और हांफी आती है या थोड़ा हेडेक है तब भी ये दवा बहुत ही इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। नेक्स्ट मेडिसिन इसमें पैसिफ्लोरा डली हुई है। पैसिफ्लोरा ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करती है और नींद अच्छी आती है। तो वो बताया ना कि नींद अच्छी आनी चाहिए तभी आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है। तो पैसिफ्लोरा से नींद अच्छी आती है और ब्लड प्रेशर को ये कंट्रोल करती है। नेक्स्ट मेडिसिन है क्रेटेगस। कैक्टस और क्रेटेगस हार्ट की बहुत अच्छी दवा है, हार्ट को मजबूत करती हैं और आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल करती हैं। और क्रेटेगस से अगर आपका कोलेस्ट्रॉल और ट्राइग्लिसराइड बढ़ा हुआ है वो भी कंट्रोल होता है और आगे चल के आपको कोई हार्ट प्रॉब्लम ना हो उसके लिए भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो अच्छी मेडिसिन है क्रेटेगस। नेक्स्ट मेडिसिन है आर्निका।
आर्निका ब्लड प्रेशर को कंट्रोल तो उतना मैं नहीं मानता, लेकिन आर्निका जो है वो थोड़ा सा ब्लड थिनर है, खून पतला करती है, कोलेस्ट्रॉल को थोड़ा कम करती है। इससे आपका ब्लड प्रेशर थोड़ा कंट्रोल होगा, हल्का, बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन थोड़ा सा खून पतला होगा, जिसके कारण आगे चल के आपको हार्ट अटैक वगैरह जैसी प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं होगी। अच्छी दवा है और ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होगा। इसमें वेरेट्रम वेरेडी भी है जो कि high Blood pressure को कंट्रोल करने की काफ़ी अच्छी दवा है। और लास्ट में इसमें कालीफॉस है। कालीफॉस, हाँ, बायो कॉम्बिनेशन कालीफॉस से ब्लड प्रेशर कंट्रोल होता है और दिमाग भी कंट्रोल में रहता है, ज़्यादा एनजाइटी नहीं होती। तो ये था इसके अंदर का कॉम्बिनेशन, बहुत ही इफ़ेक्टिव कॉम्बिनेशन है। इसमें आर्निका थोड़ा सा एक ऐसी दवा है जो अगर मैं ये कॉम्बिनेशन बनाता तो नहीं रखता, आ, लेकिन इसमें है। हालांकि ये बहुत अच्छी मेडिसिन है, मैंने काफ़ी सारे पेशेंट्स को दिए, रिजल्ट्स भी बहुत अच्छे मिलते हैं। तो चलिए अब कैसे इसे यूज़ करना है ये जानते हैं। तो बहुत ही सिंपल है दोस्तों, एक चौथाई कप पानी लीजिए, एक कप लीजिए जिससे चाय पीते हैं, उसमें एक चौथाई कप पानी डालिए, थोड़ा सा पानी, लगभग पंद्रह से बीस एम एल, और उसमें आप पंद्रह से बीस बूंद इस ड्रॉप को डालिए। आपको खोलना होगा और ये ड्रॉप ऐसे आएगी, थर्टी एम एल फाइल में आती है। ऐसे खोलिए और पंद्रह से बीस बूंद डालिए और उसके बाद पी लेना है। ऐसा आपको अगर आपका blood pressure one fifty by ninety तक जाता है या वन सिक्सटी बाय नाइन्टी तक जाता है तो आप दिन में तीन से चार बार लीजिए। अगर आपका blood pressure one forty by ninety से लेकर वन थर्टी बाय नाइन्टी के बीच में रहता है तो इसे दो बार लीजिए, सुबह शाम। फिर धीरे धीरे से वन फिफ्टी बाय नाइन्टी वाला वन फोर्टी बाय नाइन्टी तक आने लगा है तो फिर दो बार कर दीजिएगा। और जब आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहे, खासकर गर्मियों में तो लगभग कंट्रोल रहता है, तो आप दिन में एक बार भी ले लीजिएगा। एक बार कंटिन्यू करते रहिए, उससे कोई दिक्कत नहीं है और किसी तरह का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अच्छी इफ़ेक्टिव मेडिसिन है, बहुत ही बढ़िया मेडिसिन है, इसे आप रेगुलर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपका ब्लड प्रेशर का थोड़ा समस्या है और जेनेटिक फैक्टर्स हैं तो आप इसे लेते रहें, साथ में जो मैंने प्रिकॉशंस बताए हैं उसे अपनाएं। और फिर धीरे धीरे जब आपको लगे कि हाँ अब मेरा ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रह रहा है, कोई समस्या नहीं है, तो आप ये दवा बंद कर दें। प्रिकॉशंस ज़रूर आप लेते रहें, उसे बंद मत करें। प्रिकॉशंस ज़रूरी हैं और आपका ब्लड प्रेशर ठीक हो जाएगा, लेकिन थोड़ा समय लगेगा। आप जानते हैं ब्लड प्रेशर ऐसा नहीं है कि दो दिन में आपको दवा दे दूं कोई और ब्लड प्रेशर आपका हमेशा के लिए ठीक हो जाए, ऐसी कोई दवा नहीं आती। तो ये दवा कंट्रोल करती है धीरे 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 धीरे। कुछ प्रिकॉशंस लीजिए और क्योंकि अभी माइल्ड है तो ये ठीक भी हो जाता है, धीरे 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 ठीक हो जाएगा। बस आप प्रिकॉशंस बना के रखिएगा। सही टाइम पे सोना अच्छी बात है, हल्का खाना वो भी अच्छी बात है, और अल्कोहल वगैरह नहीं पीना वो बहुत अच्छी बात है। और अगर आप सिगरेट पीते हैं तो उसे अगर आप छोड़ देंगे तो वो बहुत अच्छा रहेगा। और ये दवा आपको होम्योपैथिक शॉप में मिलेगी, वन फोर्टी रुपीज़ की ये आती है। अब आप एक साल बाद देखेंगे तो थोड़ी प्राइस बढ़ जाएगी, उसके लिए मुझे आप मैसेज मत करिएगा। वन फोर्टी रुपीज़ की आती है, जैसा कि मैंने बताया कि सभी होम्योपैथिक शॉप में अवेलेबल है।
Medicine mall dot com, health mug dot com, one M G dot com, Flipkart और हो सकता है अमेज़ॉन में भी अवेलेबल हो। तो आप ज़रूर वहाँ से ये मेडिसिन का उपयोग कर सकते हैं, वहाँ से भी ले सकते हैं आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो के नीचे एक लाइक का बटन दिया गया है तो उसको दबाना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। यहाँ पर एक रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन दिया गया है तो उसको भी दबा दीजिए। उसके बगल में एक बेल आइकन है तो उसको भी दबा दीजिए। मैं ऐसे ही knowledgeable homeopathic related, disease related videos लाता रहता हूँ, तो उसको देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों नीचे शेयर की बटन दी गई तो ज़रूर इस वीडियो को शेयर करिएगा और नीचे कमेंट सेक्शन है, मैसेज ज़रूर करिएगा। इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद। Thank you so much, bye.